Hello welcome back to my channel code 24। मैं हूं सादिक और मैं आज आप लोगों के लिए लाया हूं एक बहुत इंटरेस्टिंग सा वीडियो। इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि हमें कोड क्यों सीखना चाहिए और कैसे सीखना चाहिए। कोई भी चीज़ सीखने के लिए दो तरीका होता है, एक होता है वाई एंड एक होता है हाउ. अगर आपने वाई को क्लियर कर लिया तो फिर आप 50% उस चीज़ को कंप्लीट कर चुके होते हैं, और आपने हाउ भी क्लियर कर लिया तो 100% उस चीज़ को आप लोग मास्टर करते हैं। जी, उससे पहले आप लोग programming क्यों सीखना चाहते हो कॉमेंट बॉक्स पे जाके आप लोग बोल सकते हो। देखिए, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि programming क्यों सीखना ज़रूरी है। सुबह से लेकर रात तक आप लोग जितना भी सारा काम करते हो या फिर एक्टिविटी आप लोग करते हो, सारा कुछ programming एंड coding के ऊपर डिपेंडेंट है। जैसे आप लोग सुबह उठकर व्हाट्सएप को खोलते हो, थोड़ा देर बाद कुछ चीज़ें सीखने के लिए या फिर देखने के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए आप लोग यूट्यूब को खोलते हो, सोशल मीडिया के लिए आप लोग ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक ये सारा कुछ खोल लेते हो। उसके बाद फिर खाना ऑर्डर करना है तो आप जोमेटो या स्विगी को ऑर्डर कर लेते हो, कहीं पे जाना है तो ऊबर होता है, ओला होता है। तो ये सारा चीज़ एप्लीकेशन है जो कि run by coding and programming ही होता है। मतलब कि ऑटोमेशन का जितना भी सारा पार्ट होता है सारा programming एंड coding के हेल्प से ही किया जाता है। अभी अपकमिंग टाइम जो आने वाला है तो टेक्नोलॉजी कहाँ से लेके कहाँ तक जाएगा हम लोग प्रेडिक्ट भी नहीं कर सकते। तो उसी टेक्नोलॉजी के अगर आप पार्ट होना चाहते हो, उस टेक्नोलॉजी पे आप अपना हिस्सा देना चाहते हो, तो ये coding एंड programming करना बहुत ज़रूरी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आप लोग coding सीख के बहुत सारा पैसा भी कमा सकते हो। तो पहले हम लोग देखते हैं why do you want to learn code. यहाँ पे कुछ फील्ड के बारे में हम लोग बात करेंगे, जिस फील्ड में आप लोगों को जाने के लिए अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है तो वहाँ पे जाने के लिए ये coding एंड programming हमें सीखना ज़रूरी होता है। गेम डेवलपमेंट का, अगर आप लोग गेम डेवलपमेंट करना चाहते हो तो आप लोगों को यहाँ पे coding सीखना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद फिर वेब डेवलपमेंट होता है, ऐप डेवलपमेंट होता है, मशीन लर्निंग सीखना चाहता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में जानना चाहता है। उसके बाद फिर अभी का जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, जो कि जो टेक्नोलॉजी बिटकॉइन भी यूज़ करता है, वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है। ये बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक है, इसको भी अगर आप लोग जानना चाहते हो तो आपको coding से आना ज़रूरी है। अभी क्वेश्चन क्या आता है कि कौन सी लैंग्वेज आप सीखें, कि जो भी फील्ड ऑफ मोटिवेशन है आपका, आप मशीन लर्निंग सीखना चाहते हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, तो ये सारा फील्ड के ऊपर डिपेंड करेगा कि programming लैंग्वेज आपको कौन सा सीखनी चाहिए। मशीन लर्निंग अगर आप लोग सीखना चाहते हो तो आप लोग को पाइथन पे मास्टर करना बहुत ज़रूरी हो जाएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए भी आप लोगों को पाइथन सीखना ज़रूरी है। उसके बाद फिर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी अगर आप लोग सीखना चाहते हो तो ये भी आप लोग पाइथन या फिर आप लोग सॉलिडिटी आप लोग सीख सकते हो, या फिर जावा को यूज़ करके भी आप लोग ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को बना सकते हो। देन आपका आता है गेम डेवलपमेंट, अगर आप लोग करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोग जावा को सीख सकते हो या फिर C प्लस प्लस को सीख सकते हैं। उसके बाद फिर वेब डेवलपमेंट अगर आप लोग सीखना चाहते हो तो यहाँ पे बहुत सारा लैंग्वेज है, जैसे पी एच पी हो गया, उसके बाद फिर पाइथन आप लोग सीख सीख सकते हो। उसके बाद फिर आप लोग यहाँ पे नोड जे एस का इस्तेमाल कर सकते हो।
ठीक है। और बहुत सारा लैंग्वेज है जो आप लोग यहाँ पे मास्टर कर सकते हो। अगर आप लोग को ऐप डेवलपमेंट सीखना है तो यहाँ पे आप जावा से जावा को सीख सकते हो, उसके बाद फिर आप यहाँ पे कोटलिन को भी सीख सकते हो, ठीक है। तो ये यहाँ पे बहुत सारा लैंग्वेज का नाम मैं अभी मेंशन नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि इतना सारा लैंग्वेज है अभी एग्जिस्ट करता है मार्केट पे कि आप एक एक का नाम भी आपको गिना दो तो पूरी रात पार हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के लिए यहाँ पे अभी आपको फुली फोकस करना है कि कौन सा फील्ड को अभी आपको चूज़ करना है, तो उसी फील्ड के अकॉर्डिंग जितना भी सारा लैंग्वेज है उसको आपको देखना है, फिर वहाँ से एक आपको पिक करना है जो कि बहुत एफिशिएंट होगा। जैसे कि आप मशीन लर्निंग पे जाओगे तो पाइथन वहाँ पे एफिशिएंट होगा, तो पाइथन को आपको चूज़ करना है एंड then उसके आगे आपको जाना है। तो ठीक है, हमें हमारा वाई क्लियर हो गया, अभी हमारा फील्ड भी क्लियर हो गया, हम लोग कौन सा लैंग्वेज में चूज़ करने वाले हैं वो भी क्लियर हो गया। अभी हमारा जो programming लैंग्वेज होगा उसको हम लोग कैसे सीखेंगे, तो वही होगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक। तो यहाँ पे हमको अभी जानना है कि how to learn a programming language. आप लोग ऑनलाइन कोर्सेस लेके उसको सीख सकते हो या फिर एक बुक खरीद के सीख सकते हो, पेड कोर्सेज बहुत सारा है इंटरनेट पे एंड प्राइवेट ट्यूशन लेके भी आप लोग सीख सकते हो। फिलहाल मेरा भी C programming के ऊपर एक कोर्स चल रहा है, अगर आप लोग उसके C programming पे इंटरेस्टेड हो तो जाके C programming को आप लोग देख सकते हो। आई बटन पे भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन पे भी Playlist का लिंक मिल जाएगा। तो देखिए आप लोग कहीं से भी सीखे, ठीक है, ऑनलाइन सीखे, प्राइवेट ट्यूशन, पेड कोर्स कहीं से भी सीखे, लेकिन जो programming लैंग्वेज आप सीख रहे हो, फॉर एग्जांपल आप सी सीख रहे हो तो C programming का एक बुक, एटलीस्ट एक बुक होना बहुत ज़रूरी है आपके पास, ठीक है। क्योंकि मैं आपको पूरा दिन भी समझा दूं लेकिन बहुत सारा चीज़ ऐसा होता है कि आप लोग उसको स्किप कर देते हो या फिर याद नहीं रहता है, तो वो तो उसके लिए छोटा-छोटा कॉन्सेप्ट के लिए आपके पास एक बुक होना बहुत ज़रूरी है। अभी एक मैंने प्रोग्राम भी सेलेक्ट कर लिया C प्रोग्राम, तो उस C programming को अभी हम लोग कैसे सीखें, programming लैंग्वेज के ऊपर मास्टर करने का जो भी तरीका है उसको भी मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, तो हम लोग उसी दो पार्ट को अभी देखते हैं। चलिए अभी हम लोग basic programming language part one को देखेंगे। देखिए पार्ट वन एंड पार्ट टू में दो भाग में मैंने डिवाइड किया है। तो पार्ट वन में क्या होता है कि programming एनवायरनमेंट को आपको देख, देखना है। तो programming एनवायरनमेंट होता क्या है, देखिए आप लोग अगर C programming सीखना चाहते हो तो आपको एक कोड एडिटर का ज़रूरत होता है जो जो कि है Visual Studio Code. फिर आपको एक कंपाइलर का ज़रूरत होता है जो programming को कंपाइल करके फिर मशीन कोड पे कन्वर्ट करता है। तो ये सारा जो एनवायरनमेंट है ये एक साथ करके फिर उस प्रोग्राम को हम लोग कर सकते हैं। अगर आप लोग जानना चाहते हो कि code editor Visual Studio Code पे कैसे C प्रोग्राम हम लोग रन कर सकते हैं, तो मैंने उस उस टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, आप लोग जाके आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन पे जाके देख सकते हैं।
अगर आप लोग फिर वेब डेवलपमेंट पे जाना चाहते हो तो आपको एक अपाचे सर्वर चाहिए, उसके बाद फिर आपको कोड एडिटर चाहिए। तो बहुत सारा चीज़ें छोटा छोटा रिसोर्सेज का ज़रूरत होता है जब आप लोग एक कोई programming लैंग्वेज के ऊपर सीखना चाहते हो। हालांकि आजकल ऑनलाइन पे भी बहुत सारा प्लेटफॉर्म है, जैसे कि Replit के ऊपर भी आप लोग जाके उस programming लैंग्वेज को लिख सकते हो। आप लोग अगर जानना चाहते हो Replit पे कैसे programming लैंग्वेज को रन किया जाता है तो आप लोग मेरे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पे या फिर आई बटन पे दिया गए लिंक पे जाके देख सकते हो। programming एनवायरनमेंट के बारे में हम लोग अभी सीख लिया। अभी देखिए क्या है, ये छोटा छोटा जो टॉपिक है, जैसे कि डाटा टाइप क्या होता है, Variable क्या होता है, keywords, logical and arithmetic operator, if else logic, conditional statement क्या होता है, लूप क्या होता है, ये छोटा छोटा टॉपिक है। तो ये जो टॉपिक है ना, ये आप Python या फिर PHP, Java, JavaScript, उसके बाद कोई भी लैंग्वेज पकड़ लो, कोई भी लैंग्वेज पकड़ लो, सारा लैंग्वेज में ये जितना भी सारा कॉन्सेप्ट है ना, ये बिल्कुल सेम है, हंड्रेड परसेंट सेम है, ठीक है। तो कोई भी एक चीज़ अलग नहीं है। तो इसके लिए आप लोग कुछ भी लैंग्वेज सीखो तो ये सारा चीज़ पहले आप लोग को सिखाया जाएगा। तो उसके बाद ये जो चीज़ सीखना है ना, ये आपको at least seven days, at least seven days तीन से लेके चार आवर्स तक प्रैक्टिस करना है रेगुलरली। अगर आप लोग ये कर पाएंगे तो इसका जितना भी सारा कॉन्सेप्ट है ये पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या होता है ना कि मेरा भी ऐसा होता था, पहले दिन ही पूरा मैंने देख लिया था, उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा था कि नहीं मुझे सब कुछ आ गया है, मतलब मैं सब कुछ कर सकता हूँ। लेकिन ये गलत फहमी है। अगर एक दिन पे सारा टॉपिक भी क्लियर कर लेते हो, मैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कर सकता हूँ, अगर आप लोग beginner है तो आप भूल जाओगे, ठीक है। तो इसी के लिए अगर आप लोग एक दिन पे करते हो तो बहुत अच्छा, वही चीज़ आपको आपको पूरा सात दिन तक कंटिन्यू करना है, ठीक है। तो अगर आपने ये सारा कुछ सीख लिया, उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है उसका वो होता है कि आप लोग इसके ऊपर प्रोजेक्ट बिल्ड करो, ठीक है। तो मैंने कुछ प्रोजेक्ट यहाँ पे दस प्रोजेक्ट यहाँ पे दे के रखा है, बहुत ही बेसिक प्रोजेक्ट है। मतलब अगर आप लोग ये सारा कुछ सीख के अगर ये प्रोजेक्ट बिल्डिंग करना शुरू करोगे तो मतलब एक एक प्रोजेक्ट जो होता है ये फाइव से लेके टेन लाइन्स में आपका ये सारा प्रोजेक्ट बन जाएगा, ठीक है। तो ये फाइव टू टेन लाइन्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो मेन चीज़ें इंपॉर्टेंट है ना वो है आपका कॉन्सेप्ट एंड लॉजिक, ठीक है। ये जो programming यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन का मैंने रूट्स निकालने दिया है, चेक लीप ईयर है, आप लोग ने मैथमेटिक्स पे ये यहाँ का पूरा प्रोजेक्ट कर रखा है। लेकिन क्या है कि अगर यही लॉजिक, वही मैथमेटिक्स अगर आप लोग programming लैंग्वेज पे कर सकते हो तो that will be your achievement, ठीक है। तो इसी के ऊपर अगर आपने इतना सारा, आपने जितना भी सीखा वही नॉलेज को आप लोग अप्लाई करते हो और ये सारा प्रोजेक्ट बनाते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जितना भी सारा चीज़ आपने सीख लिया वो आप लोग कभी नहीं भूल पाओगे। क्योंकि देखिए programming में क्या होता है ना, आप लोग थोड़ा बहुत सीख के फिर थोड़ा दिन के लिए गैप दे देते हो तो वहाँ पे आप लोग फिर से जब नेक्स्ट शुरू करते हो तो आपको जीरो से शुरू करना होता है, ठीक है। तो इसी के लिए आपको पूरा कंटिन्यू करना है और ये जितना भी सारा प्रोजेक्ट है ना, ये आपको सिर्फ तीन दिन में बनाना है, ठीक है, तीन दिन में बनाना है। अगर आप लोग ये तीन दिन पे बना लोगे तो आपका कॉन्सेप्ट भी बहुत स्ट्रांग होगा और आपका टाइम एफिशिएंसी भी बढ़ जाएगा, ठीक है। programming सीखने का जो next topic basic of programming language part two है, इस पे आप लोगों को ना फंक्शंस के बारे में सीखना है। फंक्शंस, उसके बाद फंक्शन को कैसे हम लोग कॉल कर सकते हैं, उसके बाद बहुत सारा programming लैंग्वेज में अलग अलग टाइप का फंक्शन रहता है, जैसे प्राइवेट फंक्शन, पब्लिक फंक्शन, तो ये सब क्या होता है तो वो भी सारा आप लोगों को सीखना है, ठीक है। उसके बाद फिर इनपुट आउटपुट ऑपरेशन के बारे में सीखना है, जैसे यूज़र कुछ इनपुट देता है, उसके बाद फिर हम लोग यूज़र प्रोग्राम से हम लोग कुछ आउटपुट लेते हैं, फिर फाइल ऑपरेशन कैसा होता है, हम लोग कैसे फाइल के ऊपर रीड राइट ऑपरेशन कर सकते हैं, वो सारा चीज़ हम लोग को अभी सीखना है। उसके बाद फिर नंबर, कैरेक्टर, एरेज कैसे बनता है, एरे का फंक्शन क्या होता है, एरे के अंदर इंडेक्स क्या चीज़ होता है, ये सारा कुछ आप लोगों को धीरे धीरे सीखना है। उसके बाद फिर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो जितना भी सारा आप लोग programming सीखोगे, उसके बाद जब एप्लीकेशन पे जाओगे तो ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming का बहुत ज़रूरी होगा, तो उसका कॉन्सेप्ट भी आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से सीखना है। अगर आप लोग कोई जिस programming लैंग्वेज के साथ डील कर रहे हो, वो programming लैंग्वेज अगर डेटाबेस के साथ मतलब कम्युनिकेट कर रहा है, तो आप लोगों को पूरा चीज़ सीखना है कि कैसे डेटाबेस के साथ वो डेटा कम्युनिकेट कर रहा है, डेटाबेस पे डेटा को सेव किया जाता है, उसके बाद फिर कैसे एडिट एंड डिलीट किया जाता है, ये सारा कुछ आप लोगों को तभी सीख लेना है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे मैंने बहुत सारा चीज़ एक्स्ट्रा बता दिया जो कि आप लोग फेमिलियर भी नहीं होंगे, लेकिन कोई बात नहीं। अगर आप लोग ये जो रोड मैप मैंने दिखाया कि प्रोग्राम आप लोग कैसे सीख सकते हो, तो ये रोड मैप अगर आप लोग अच्छा से फॉलो करते हो तो बहुत कम टाइम पे, मतलब विद इन अ मंथ आप लोग programming पे मास्टर कर सकते हैं। देखिए programming सीखने के लिए तो कोई भी एस्टिमेटेड टाइम नहीं है कि आप लोग एक हफ्ता या फिर दस दिन के अंदर प्रोग्राम सीख सकते हो। इसके लिए बहुत मेहनत एंड बहुत पेशेंस की भी ज़रूरत होता है। कभी कभार आपको ऐसा लगेगा कि नहीं, मतलब आप आपसे नहीं हो पा रहा है, या फिर प्रोग्राम करोगे तो साइड से आप लोगों को कुछ कानों पे डाला जाएगा कि प्रोग्राम बहुत टफ है, कैसे कर लेता है ये सेमी कोलन वगैरह, ये सारा चीज़ होता है। तो देखिए ये सारा चीज़ एक मिथ है। आप लोग अगर सच में programming सीखना चाहते हैं तो ये सारा चीज़ आप लोग इजीली क्लियर कर लोगे। और कोई बंदा अगर डेडिकेट करता है प्रोग्राम सीखने में तो मुझे नहीं लगता है कि दुनिया में कोई ऐसा बंदा रहेगा जो प्रोग्राम सीख ना पाए। अगर हमने ये सारा क्लियर कर लिया तो उसके बाद फिर हमको और थोड़ा प्रोजेक्ट बनाना है जो कि मतलब थोड़ा एडवांस है प्रीवियस प्रोग्राम से, जैसे कैलकुलेटर बना सकते हैं, उसके बाद फिर एक स्टॉप वॉच बना सकते हैं, कैलेंडर बना सकते हैं, एज कैलकुलेटर बना सकते हैं, create to do list app बना सकते हैं, इस या उसके बाद फिर वेट कन्वर्जन टूल्स बना सकते हैं।
उसके बाद रॉक पेपर सीजर गेम को बना सकते हैं, टिकटॉक गेम बना सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा जो छोटा छोटा प्रोजेक्ट है ये बिल्कुल बिगिनिंग लेवल पे है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ पाइथन सीख के ही आप लोग ये सब बना सकते हो, सी प्रोग्राम को सीख के भी आप लोग ये सारा कुछ बना सकते हो, जावा, जावास्क्रिप्ट, जितना भी सारा programming लैंग्वेज है सारा programming लैंग्वेज को सीख के आप लोग ये सारा एप्लीकेशन बना सकते हो। तो ये जितना भी सारा प्रोजेक्ट है ये अगर आप लोग बना लोगे तो आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा क्लियर हो जाएगा। प्रोग्राम सीखते वक्त बहुत सारा क्वेश्चन आप लोगों के अंदर दिमाग पे आ जाएगा। इसलिए अब मैं क्या सजेस्ट करता हूँ, जब आप लोग programming सीख रहे हो उस वक्त आप दूसरों को भी सिखाओ। आप लोगों का फ्रेंड हो सकता है या फिर पेरेंट्स हो सकता है, उनको पकड़ पकड़ के programming लैंग्वेज सिखा दो, ठीक है। और आप लोग वीडियो भी बना सकते हो, अगर आप लोग वीडियो क्रिएटर हो, किसी दूसरा फील्ड पे आप लोग क्रिएट कर रहे हो तो आप लोग क्या प्रोग्राम सीख रहे हो उसके ऊपर आप लोग कंटिन्यूअसली वीडियो भी बनाओगे ना, तो आप लोगों का अंदर का जितना भी सारा कन्फ्यूजन है वो भी क्लियर हो जाएगा। तो होपफुली मैंने जितना भी सारा डिस्कशन किया आप लोगों के साथ programming रिलेटेड, होपफुली ये सारा कुछ आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ भी डाउट है आप लोगों को कौन सा programming सीखना चाहिए तो कमेंट बॉक्स खुला है, आप लोग कुछ भी जाके वहाँ पे कमेंट कर सकते हो। और अगर ये वीडियो थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then this is Sadiq signing off.